दिल्ली के भजणपुरा में एक मंदिर और मज़ार को हटाने को लेका नोटिस जारी किया गया है इसके खलाफ दोनों धर्मों के लोग सड़क पर उतराएं क्या है ये पूरा मामला इस रिपोर्ट की जर्याद देखे वजणपुरा में रोड के किनारे बने एक मंदिर और एक मज़ार को हटाने का निर्देश जारी किया गया है पीडेबलुडी ने नोटिस चस्पा करके 15 माई तक उन्हें हटाने को कहा है इस आदेश को देखते हुए दोनों समुदाय के लोग सडकों पर उतराए है स्थाने नागरी को सहित हिंदू रक्षा दल के लोगों ने मंदिर में हरुमान 40 अक अपाट किया और मंदिर नहीं हटाने के अपील की वहीं मज़ार पर चस्पा नोटिस को बच्चों ने हटा दिया है स्थाने लोगों के मुताबिक यह मज़ार काफी पुरानी है यह पताइए यहां पर नोटिस चस्पा हुआ था आज यहां नोटिस लगे हुए थी इसने लगवाया था पीड़ी के अधिकारी नहीं तो नहीं तो नहीं लेकिन यहां लगे हुए थी पंदर तारिक दिर्ट और अब आईए आपको दिखाते हैं ग्राउंड जीरो की रिपोर्ट जो हमारे समाधता अंश्पान यादव ने भीजी है कि दिल्ली के बजनपुरा में एक 90 साल पुराना हनुमान जी का मंदिर है जहां पर लोग अपनी आस्ता रखते हैं और इस मंदिर को तोड़ने के लिए पी डवलूडी दौरा एक नोटिस चस्पा किया गया जिसके विरोध में यहां पर तमाम इस्थानिये लोग के साथ सा कि दल के लोग यहां मौजूद है यहां पर नोटिस लगाया गया कि मंदिर को हटा दिया जाए यह अतिकर्मन किया गया सरकारी जगारवार हमारे जो विरोध है सरकार से यही विरोध है कि आप विकास के नाम पर हमारे प्राचिन दरोर को आप तोड़ रहे हैं अगर आप करें को दो है नोट चस्पा किया है सिंगल रोड था तो भी जोड टे बिल्कुल साइन में था पूरी जगह थी हुझ साइब भी आने जाने कि जगह थी और शुचारों से पूरी गारिया भी चल लग थी अभी आपको लग रहा अभी क्या है अब यह एलाओ तो थोड़ा सा लेकिन फिर भी गाली को आने जाने का फूरा साधन है